PG welcome see you in PG point. So देखिए, ये आपकी UP B.Ed की क्लासेस शुरू हो चुकी हैं, जैसा आपको पता है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। ये आपकी क्लासेस चल रही हैं शिक्षा की प्रकृति जो आपकी यूनिट है उसका आपका 1.1 जो टॉपिक था एजुकेशन यानी शिक्षा, वो कंप्लीट हो चुका है। आज हम लोग बात करेंगे शिक्षा के विभिन्न रूप या प्रकार की, यानी कि शिक्षा आपके कितने प्रकार में विभाजित है और लोगों यानी फिलोसोफर्स के अनुसार उनके क्या मत हैं। देखिए, शिक्षा जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है और व्यक्ति जन्म से लेकर मृत्यु पर्यंत सीखता रहता है। ये तो सभी को पता है कि हम लोग पूरे जीवन काल अपने कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। अब ये निर्भर नहीं करता है कि हम स्कूल में क्या सीखे हैं। हम जब आपके ऐसा करते होंगे ना, आपके घर वाले जब बैठते होंगे साथ में, या आप अपने दोस्तों के साथ भी बैठते होंगे, या इवन आप ये मान लीजिए कहीं पे कुछ लिखा होता है, आप वहाँ से भी सीख लेते हैं, है ना। जैसे किसी के साथ कोई घटना घटित हुई, आपने वहाँ से भी सीख ली, तो वो जीवन पर्यंत ये सीखने की क्रिया आपकी चलती ही रहती है। हम्म तो इसी से संबंधित आपके अमेरिका में सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन रिपोर्ट में कहा गया, क्या कहा गया कि देखिए कि अब ये आप बढ़िया से लिख सकते हैं हाइलाइटर का यूज़ करके, सो वो एक अलग इम्पैक्ट डालेगा कि शिक्षा का उद्देश्य हर व्यक्ति में ज्ञान, रुचि, आदर्श एवं शक्तियों का विकास करना है, जिससे वह उचित स्थान बना सके और उसका प्रयोग वह स्वयं और समाज के आदर्श उद्देश्यों के लिए कर सके। ठीक, फिर देखिए नेक्स्ट पॉइंट, अब यही मैंने आपको बताया था कि जो ये आपके फिलोसोफर हैं, जैसे जेम्स हो गए, रूसो हो गए, रेमंड हो गए, इन सब के अनुसार जो आपकी डेफिनेशंस हैं ये आपको प्रॉपर, यदि आपके पास बुक है तो उसमें आप हाईलाइटर कर लीजिए, अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो वहाँ पर प्रॉपर लिख लीजिए। हम्म, ऐसे करके आपको इन्हें याद करना होगा। अब याद क्या मैं बैठ के रटे, नहीं, रटना नहीं है आपको। आप जैसे आज इसे पढ़ेंगे तो आप किस स्पीड से पढ़ेंगे कि जेम्स के अनुसार शिक्षा उन कार्यों तथा आदर्शों का संगठन है जो किसी व्यक्ति को उसके भौतिक तथा सामाजिक वातावरण में स्थान दिलाते हैं। ठीक, जब अब आपको उसको क्या करना है, डेली रिवीजन करना है। जैसे आप मान लीजिए नेक्स्ट टॉपिक पढ़ें तो इसको रिवीजन, अब आप सोचेंगे मैम इतना सारा एक दिन हो जाएगा तो हम कैसे रिवीजन करेंगे, तो दूसरे दिन आपकी स्पीड चेंज हो जाएगी। कैसे? अब जब दूसरे दिन आप जेम्स के अनुसार पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे कि शिक्षा उन कार्यों तथा आदर्शों का संगठन है जो किसी व्यक्ति को उसके भौतिक तथा सामाजिक वातावरण में स्थान दिलाते हैं। तीसरे दिन आप कैसे पढ़ेंगे, शिक्षा उन, है ना, मतलब आधा पढ़ेंगे ही नहीं, आप मन में ही आधा पढ़ लेंगे। और चौथे दिन आप सिर्फ इस लाइन को देख कर नॉर्मली निकल जाएंगे। तो ये क्या होगा, आपके माइंड पे बार बार क्लिक होगा कि आपको इसे याद रखना है। ठीक, ऐसे करके आपको चीज़ें स्मरण में रहेंगी। रेमंड के अनुसार अब देखिए इन सभी विचारों से एक बात ये स्पष्ट हो रही है आपकी कि शिक्षा के दो रूप हैं। कितने, याद रखिएगा दो। एक स्वरूप अनादि है, जिसका अंत ही नहीं है। यह सदैव समाज में एक प्रक्रिया में निहित रहेगा। और दूसरा स्वरूप औपचारिक है। इन्हीं स्वरूपों को शिक्षा शास्त्री विभिन्न नामों से व्यक्त करते हैं, परंतु शिक्षा का मूल एक ही है। मतलब अगर आप और अल्टीमेटली एम की बात करें, जैसे आ, ऐसे आप समझ लीजिए यूपीएससी क्लियर करना है आपको, ठीक है, आपका अल्टीमेटली गोल क्या है, यूपीएससी क्लियर करना। अब आप चाहे साइंस स्ट्रीम से तैयारी कर रहे हो, चाहे आर्ट स्ट्रीम से तैयारी कर रहे हो, आप लखनऊ में रह करके कोचिंग कर रहे हो, कानपुर में रह करके कर रहे हो, मुखर्जी नगर के राजेंद्र नगर में रह करके कर रहे हो, दिल्ली, हैदराबाद, कहीं भी रह रहे हो, अल्टीमेटली एम क्या है कि यूपीएससी क्लियर करना है। सेम वैसे यहाँ पे अल्टीमेटली जो आपका एम है वो क्या है, मूल एक ही है शिक्षा का, लेकिन उसके अलग अलग रूप हैं। जैसे कहते हैं ना ईश्वर एक है रूप अनेक है, बस सेम वैसे ही। जैसे पहला आपका आप क्या पढ़ेंगे, नियमित और अनियमित शिक्षा, फिर आपको हम पढ़ाएंगे प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष शिक्षा, वैयक्तिक एवं सामूहिक शिक्षा एवं उसके बाद में सामान्य एवं विशिष्ट शिक्षा। देखिए यदि आपने चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं किया है तो फटाफट से एक बार शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड सर्कल या आपका जो भी ग्रुप है वहाँ पे, और उसके बाद में वो आए ना आए ये उनके ऊपर डिपेंड करता है। मैंने आपको कल भी ये बात बताई थी, आपको अपना काम करना है, अपना कर्म करिए आप, है ना। अभी यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ठीक। अब हम लोग पूरा प्रॉपर पढ़ेंगे कि एजुकेशन कितने प्रकार के, ये क्वेश्चन आपका पूछा जाता है, सो विशेष ध्यान दीजिएगा। ठीक है, देखिए सबसे पहले बात करेंगे हम लोग किसकी, नियमित तथा अनियमित शिक्षा, जिसे आप औपचारिक या अनौपचारिक शिक्षा कह सकते हैं। अब ये क्या होता है, ये आइए हम बताते हैं आपको। देखिए जो शिक्षा आपकी विद्यालय पर ही निर्भर रहती है, यानी कि विद्यालय की शिक्षा पर ही विचार किया जाता है, उसे आपके क्या कहेंगे, औपचारिक शिक्षा कहेंगे। मतलब जो आपकी स्कूल कॉलेज एजुकेशन है, ये आपकी कैसी शिक्षा है, फॉर्मल एजुकेशन है, ठीक है। और उसके बाद में जो आपकी गर्भकाल से लेकर के पूरे जीवन पर्यंत शिक्षा चलती रहती है, वो आपकी कैसी अनियमित शिक्षा है, या आप कह सकते हैं उसे अनौपचारिक शिक्षा है, या अंग्रेजी में बोलें तो इनफॉर्मल एजुकेशन है, ठीक। बात समझ में, एक बार आप पढ़ लीजिए इसको कि शिक्षा के स्वरूप यानी नियमित फॉर्मल शिक्षा में विद्यालय की शिक्षा पर ही विचार किया जाता है, इसे औपचारिक शिक्षा कहते हैं। नियमित शिक्षा के अंतर्गत पूर्व योजना अनुसार कार्य होता है। ये लाइन ना आपको एक कहते तो उसको स्टार मार्क कर लेनी चाहिए, है ना। बालक को निश्चित स्थान एवं निश्चित समय विषय की ही शिक्षा दी जाती है। यह शिक्षा शिक्षा न होकर निर्देश है। देखिए यहाँ पे यह शिक्षा शिक्षा न होकर के क्या है, निर्देश मात्र है, ठीक। और यदि अनियमित शिक्षा की बात की जाए तो शिक्षा का आरंभ गर्भकाल से ही हो जाता है, यानी कि जब शिशु अपने माँ के गर्भ में होता है तभी से। उधर स्थिति बालक के पूर्ण विकास से लेकर समाज में उचित स्थान प्राप्त करने तक यह क्रम चलता रहता है। पूर्व योजना अनुसार इस अनियमित शिक्षा का पता नहीं चलता है। व्यक्ति हर समय किसी न किसी से कुछ न कुछ सीखता ही रहता है। देखिए, यही बात मैंने अभी आपको यहीं पे नॉर्मली बताई, अब उन्होंने वही बात उसको लिख दिया है। नियमित और अनियमित शिक्षा के अंतर को स्पष्ट करते हुए भाटिया के अनुसार, अब ये यदि आप याद रख लेते हैं तो ये मान के चलिए ये आपको प्लस फाइव मार्क्स तो आप मान लीजिए। आप अपना इसको रिमूव कर रही हूँ मैं, देखिए यदि कोई क्वेश्चन आया, आपने वहाँ पे बढ़िया से हेडिंग डाला कि भाटिया के अनुसार, ठीक प्रॉपर, और यहाँ पे ऐसे बढ़िया ब्लैक पेन से हेडिंग डाला, डबल स्केच से लाइन कर दी, और फिर लिखा आपने क्या, जो ये पूरी लाइन लिखी है कि शिक्षा निर्देश से अधिक श्रेष्ठ एवं उत्तम है, बस ऐसे करके लिख दिया। सो वो, और इसको आप एक ब्लैक कलर के स्केच का यूज़ करके बॉक्स में बंद कर दीजिए, सो वो आपको एक्स्ट्रा मार्क्स प्रोवाइड करेगा। अब यदि प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष की बात की जाए, देखिए प्रत्यक्ष शिक्षा से तात्पर्य क्या है, उन निर्देशों यानी उन इंस्ट्रक्शंस से है जो बालक की कक्षा में अध्यापक द्वारा दिए जाते हैं। ठीक, अध्यापक आपके ज्ञान को छात्रों को देता है और उसके व्यवहारिक पहलुओं पर भी अपने विचार प्रकट करता है। अप्रत्यक्ष, अब देखिए प्रत्यक्ष में क्या बताया गया कि जो एक टीचर अपने क्लास के स्टूडेंट्स को सिखाता है। अब यदि अप्रत्यक्ष की बात की जाए तो देखिए अप्रत्यक्ष शिक्षा में अध्यापक का योगदान प्रत्यक्ष नहीं होता है, मतलब योगदान होता है लेकिन प्रत्यक्ष स्वरूप में नहीं होता, वह केवल वातावरण का निर्माण करता है और छात्र को उस वातावरण के प्रति प्रतिक्रियाएँ करते हैं। देखिए वो एक सिर्फ एनवायरनमेंट ऐसा क्रिएट करते हैं, छात्र अपने समूह यानी ग्रुप में, अपनी फैमिली में, अपनी कम्युनिटी में, खेल के समूह में अनेक अनेक प्रकार के गुण अवगुण सीखते हैं। सीधी सी बात है, गुण भी सीखता है बच्चा, अवगुण भी सीखता है। इसीलिए कहते हैं कि संगति में बच्चों को संगति या कुसंगति से दूर रखना चाहिए। लेकिन बच्चे भी आजकल के अल्टीमेट है, क्या कहेंगे, कहेंगे मम्मी से कहेंगे अरे मम्मी चंदन विश्वव्यापत नहीं लिपटे राहत भुजंग है। पंद्रह साल का बच्चा अपनी माते से क्या कह रहा है कि चंदन विश्वव्यापत नहीं लिपटे राहत भुजंग। अब मम्मी उनको क्या ही बताएँ, मम्मी कहें बेटा ऐसे ही नहीं है बाल सफ़ेद हो गए हैं। <laughs> तो बच्चे लेकिन आजकल के जानते ही हैं उनको क्या है, पबजी फ्री फायर यही सब चीज़ें हैं। बट अब देखिए यहाँ पे आपको क्या पढ़ना है, रॉबर्टसन के अनुसार क्या विचार था कि निर्देश कक्षा में ही समाप्त हो जाता है, याद रखिएगा, और शिक्षा जीवन के साथ समाप्त होती है, यानी कि जब आपका अंत होगा तभी, यानी कि जब आप मृत्यु की ओर अग्रसर होंगे, जब आपको मृत्यु होगी तब ही आप कुछ ना कुछ सीखना बंद कर देंगे। सीधी सी बात है, जब आपकी साँसें ही रुक जानी है तो फिर आप क्या ही सीखेंगे वहाँ। अतः शिक्षा का रूप प्रत्यक्ष तथा अप्रत्यक्ष दोनों रूप में व्यक्ति को प्रभावित करता है। ठीक, वैयक्तिक और सामूहिक शिक्षा क्या है? देखिए, वैयक्तिक की यदि बात की जाए तो यहाँ पे भी मैं पूरा नहीं पढ़ रही हूँ, मैं ऐसे ही समझा देती हूँ आपको कि देखिए वै वैयक्तिक की यदि बात की जाए तो इंडिविजुअल एजुकेशन, जैसे पहले के ज़माने में आप देखते होंगे राजा महाराजा थे तो जो उनका बेटा होता था उसको एक अलग शिक्षा दी जाती थी, उनके गुरु होते थे, तो मतलब वो क्या इंडिविजुअल पर्सन को। अब इसका अगर आज के जीवन में एक एग्जाम्पल अगर हम ले लें तो आप एग्जाम्पल समझ लीजिए ट्यूशन है ना, ट्यूशन टीचर होते हैं, बच्चे को आकर के पढ़ाते हैं, अपनी फ़ीस लेते हैं पर मंथ, आप एक बच्चा पढ़ाते हैं, ठीक है। अब यदि इसकी बात की जाए कलेक्टिव एजुकेशन की, यानी सामूहिक शिक्षा की, तो आप एक एग्जांपल लीजिए कोचिंग का। कोचिंग में क्या होता है, टीचर एक होता है और बच्चे अनेक होते हैं, और वैयक्तिक में बच्चा एक, वैयक्तिक से पता ही नहीं चल रहा है इंडिविजुअल यानी टीचर एक बच्चा एक, सो वो इसका एग्जाम्पल आपका प्रॉपरली हो गया, ठीक, इतनी बात समझ में आ गई। अब यही बात जे एस मैकेंजे के अनुसार क्या है, देखिए जे एस मैकेंजे ने संकुचित शिक्षा को मानव शक्तियों के विकास हेतु चेतनायुक्त प्रयास बताया है। शिक्षा से ऐसी आशा की जाती है कि वह समाज के लिए बालक को उपयोगी बनाए, इसलिए शिक्षा चाहे वैयक्तिक हो अथवा सामूहिक, शिक्षा का उद्देश्य बालक को सामाजिक वातावरण में समायोजन के योग्य बनाना है। अब इनका कहने का तात्पर्य ये है कि बच्चा चाहे इंडिविजुअली पढ़ रहा हो, चाहे कलेक्टिव एजुकेशन गेन कर रहा हो, अल्टीमेटली उसका गेन क्या होना चाहिए कि वो जो सोसाइटी है, जो एनवायरनमेंट है, उसमें वो समायोजन बना सके, लोगों के संग रह सके प्रॉपर, है ना। अब देखिए सामान्य और विशिष्ट शिक्षा क्या है, जनरल और स्पेसिफिक एजुकेशन क्या है। इसमें क्या होता है कि देखिए सामान्य शिक्षा को उदार शिक्षा भी कहा जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि सामान्य शिक्षा को और क्या कहेंगे तो क्या बताएंगे, उदार शिक्षा भी कहा जाता है। इस शिक्षा का उद्देश्य बालकों में सामान्य वृत्तियों, अभिवृत्तियों एवं रुचियों का विकास करना है। देखिए यही मेन लाइन है। इस प्रकार की शिक्षा में बालकों की मनोवृत्तियों को विकसित किया जाता है। इस शिक्षा का कोई विशेष उद्देश्य नहीं होता, ये तो केवल बालक और मनुष्य के शरीर, मस्तिष्क और आत्मा में विद्यमान गुणों का सर्वश्रेष्ठ विकास करने की ओर उन्मुख है। यानी कि ये आप मान के चलिए जो आपका इंटरेस्ट होता है, जैसे किसी को सिंगिंग पसंद है, किसी को डांसिंग पसंद है, किसी को स्पीच देना बहुत अच्छा लगता होगा, अल्टीमेटली किसी को कुकिंग बहुत पसंद होगी। सो ये डिपेंड करता है स्पेसिफिक और जनरल एजुकेशन पे। अगर आपको जो पसंद है आप उस पर बढ़िया से नॉलेज गेन कर रहे हैं, उससे रिलेटेड कोई कोर्स कर रहे हैं, सिलेबस कंप्लीट कर रहे हैं, उस फील्ड में जा रहे हैं, किसी को जर्नलिस्ट पसंद होंगे, सो ये डिपेंड करता है वहाँ पे, ठीक। अब देखिए शिक्षा के इन रूपों पर विचार करने के उपरांत हम निम्नलिखित निष्कर्ष पर पहुंचते हैं। अब ये निष्कर्ष आपके अलग-अलग फिलोसोफर के अनुसार है। देखिए शिक्षा मानव विकास का माध्यम है, किसने कहा? प्लेटो के अनुसार शिक्षा छात्र के शरीर और आत्मा में उन सब सौंदर्य और पूर्णता का विकास करती है जिसका वह पात्र है। शिक्षा व्यक्ति का विकास करती है, उसकी आंतरिक एवं बाह्य शक्तियों का निर्माण करती है। शिक्षा क्या है? तो आपकी जो इनर सोल है और जो आपकी बाह्य शक्तियाँ हैं उन सबका विकास करती है। शिक्षा व्यवहारों को प्रशिक्षण देती है। अगर आप एजुकेटेड हैं तो अल्टीमेटली आपके नेचर में चेंज आएगा। शिक्षा जीवन का मार्ग निर्देशित करती है। अगर आप पढ़ रहे हैं तो फिर आपके दिमाग में आएगा। आप ऐसे ही सोच लीजिए ना, नॉर्मली जब बच्चा टेंथ क्रॉस करके इलेवेंथ में जाता है, ठीक है, तो सबसे पहले उसके ऊपर क्या प्रेशर आता है? प्रेशर भी कह सकते हैं और ये भी कह सकते हैं कि जब वो बड़ा हो रहा है तो उसको अपने डिसीजंस लेने होंगे। तो क्या डिसीजन लेता है कि मैं आर्ट साइड लूँ, कॉमर्स चूज़ करूँ, साइंस चूज़ करूँ, किस स्ट्रीम की तरफ जाऊँ। तो ये डिपेंड क्या करेगा अल्टीमेटली वो यहीं से अपना गोल डिसाइड करेगा, है ना। वो अलग की बात है कि बच्चा आगे चल के चेंज कर लेते हैं अपनी चीज़ें, वो एक अलग मैटर हो गया। बट अभी जो हमको समझना है क्या, जैसे मैंने सोच लिया कि हमें ना आगे चल करके इंजीनियर बनना है, ठीक, तो मैंने क्या किया, कंप्यूटर साइंस से बढ़िया कर लिया अपना ट्वेल्थ, और उसके बाद में बी सी ए कर लिया, बी टेक कर लिया, ठीक। तो ऐसे करके अल्टीमेटली शिक्षा यानी कि जो आपका एजुकेशन है, नॉलेज है, वो जीवन का मार्ग निर्देशित करती है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैम आपने स्कूल कॉलेज का एग्जाम्पल लिया, हाँ तो बिल्कुल आप जो है साधु संत देख लीजिए, उनका क्या होता है, उनको ज्ञान की प्राप्ति करनी होती है, तो वो भी उनको शिक्षा से ही मिलेगी, है ना। मतलब अल्टीमेटली आपका जो एजुकेशन है ना वो सीमित नहीं है, ये इन्फिनाइट है। आप ये मान के चलिए, आप ये सोचिए कि हम जितना सोच पा रहे हैं ना उससे भी अलग लेवल है आपके एजुकेशन का, ठीक। ये मान के चलिए आप उतना हम लोग भी नहीं सोच सकते हैं कि शिक्षा का अर्थ क्या है। शिक्षा बालक की अभिवृद्धि करती है। अब इसका मतलब देख लीजिए आप यहाँ पे कि बालक में उसकी शारीरिक एवं मानसिक अभिवृद्धि शिक्षा के द्वारा ही होती है। देखिए चाहे आपका फिजिकल हो चाहे मेंटल हेल्थ हो, ये सब डिपेंड करता है एजुकेशन पे, है ना। माध्यमिक शिक्षा आयोग ने चरित्र के प्रशिक्षण, व्यवहार तथा व्यवहारिक कुशलता में वृद्धि एवं साहित्यिक, कलात्मक और सांस्कृतिक रुचियों के विकास के द्वारा ही यह अभिवृद्धि अपेक्षित बताई। अतः शिक्षा का स्वरूप चाहे जैसा हो, शिक्षा का उद्देश्य बालक के संपूर्ण विकास से ही है। ये लाइन इंपॉर्टेंट है, आप लिख लीजिएगा इसको, ठीक है। मैं यहाँ पे स्टार मार्क कर दे रही हूँ। जहाँ पे इंपॉर्टेंट होता है तो आप ये मान के चलिए हम वहाँ अंडरलाइन कर देते हैं और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन होगी वो हम आज से आपको स्टार मार्क कर देंगे, तो आप समझ जाइएगा, ठीक। शिक्षा का उद्देश्य बालक के संपूर्ण विकास से है या संपूर्णता जीवन की, जीवन को व्यवस्थित करती है और ऐसी संपूर्णता केवल शिक्षा द्वारा ही प्राप्त की जा सकती है। ओके, अब देखिए, अब हम लोग किसकी बात करेंगे, औपचारिक शिक्षा की। अभी हम लोग बात कर चुके हैं फिलहाल, बट अभी हम लोग फिर से बात करेंगे किसकी, औपचारिक शिक्षा की। उसके बाद में बात करेंगे अनौपचारिक शिक्षा की, फिर बात करेंगे निरौपचारिक शिक्षा की, और उसके बाद में औपचारिक तथा निरौपचारिक शिक्षा में जो आपका बेसिक डिफरेंस है, इतना हम लोग अल्टीमेटली आज की क्लास में कंप्लीट करेंगे टॉपिक, ठीक।
तो देखिए, औपचारिक शिक्षा क्या है कि जिसे आप सचेतन प्रयासों से प्रदान तथा प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ शिक्षा प्रदान करने वाली भली प्रकार से जानता है कि उसे शिक्षा प्रदान करनी है और यहाँ शिक्षक एवं बालक दोनों को ही शिक्षा का उद्देश्य ज्ञात रहता है। देखिए, कुल मिला के आप ऐसे इसको कनेक्ट कर सकते हैं अपनी स्कूल एजुकेशन से। स्कूल एजुकेशन से कैसे कनेक्ट कर सकते हैं मैम? तो देखिए, ऐसे कनेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको एग्जांपल देके बताती हूँ कि आप टीचर हैं, ठीक, आप एक शिक्षक हैं और एक स्टूडेंट है आपके सामने, ठीक है। तो आपको पता है, आप क्लास, आपने क्या कहा कि मैं क्लास सिक्स का टीचर हूँ सपोज, तो आपको पता है कि सिक्स में ई वी एस में, साइंस में, मैथ्स में, इंग्लिश में इतना सिलेबस है, हमको इतना पढ़ाना है। बच्चे को क्या पता है कि मेरे क्वार्टरली, हाफ ईयरली और एनुअल तीन एग्ज़ाम होने, हमको इनको क्लियर करना है, ठीक। बच्चों को ये पता है। सो अल्टीमेटली टीचर को अपना गोल पता है कि हमको इसे तीन महीने में, छः महीने में और एक साल में कंप्लीट करा के पेपर लेना, और बच्चे को ये पता है कि हमको इसको पास करना है। तो यहाँ पे ये क्या हुआ, एक औपचारिकता ही तो हुई शिक्षा के प्रति। क्यों? क्योंकि पता तो दोनों लोगों को ही है ना अपना उद्देश्य, अपना एम, है ना। अब इसमें देखिए चीज़ें बस थोड़ी सी चेंज होती हैं कि जो आपका सिलेबस होता है वो प्री डिफाइंड होता है, ठीक। टीचर को अपना गोल पता होता है और एजुकेटर क्या कहते हैं उसको, स्टूडेंट्स को अपने गोल्स पता होते हैं। अब देखिए, ये एक निश्चित शिक्षण पद्धति कह सकते हैं हम इसको, है ना। ऐसी शिक्षा को प्रदान करने के साधन जैसे विद्यालय, पुस्तकालय, अजायब घर, चित्र भवन तथा पुस्तकें आदि हैं, ठीक। अब देखिए औपचारिक शिक्षा की कुछ विशेषताएं होती हैं। क्या विशेषताएं होती हैं, आइए फटाफट से एक बार क्विक रिवीजन करते हैं इनका। कि औपचारिक शिक्षा में सुनियोजित, सीधी सी बात है, सब कुछ पहले से ही डिफाइंड होता है, सचेष्ट प्रयासों तथा व्यवस्था की आवश्यकता होती है। औपचारिक शिक्षा कृत्रिम यानी आर्टिफिशियल, जटिल यानी कॉम्प्लिकेटेड तथा अप्र अप्राकृतिक यानी आर्टिफिशियल होती है, जिसे प्राप्त तथा प्रदान करने के लिए सुनियोजित क्रियाओं तथा कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। यह शिक्षा मूलतः विद्यालयों द्वारा प्रदान की जाती है। सामान्यतः औपचारिक शिक्षा का एक सुनिश्चित पाठ्यचर्या यानी आपके प्री डिफाइंड सिलेबस होता है, जिसे एक सा सुनिर्धारित समय में पूरा करना होता है। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया ना क्वार्टरली का एग्जाम, तो सीधी सी बात है टीचर उसको तीन महीने में आपको कंप्लीट कराएगा तभी तो पेपर लेगा। ये अत्यंत कष्ट साध्य है तथा परिश्रम चाहती है, यानी कि सीधी सी बात है बच्चे वैसे भी कितना बोर हो जाते हैं। अब आजकल तो कोविड के टाइम के बाद में एक साल के बाद जब बच्चा स्कूल गया तो आधे से ज़्यादा तो हमको लगता है पहले दूसरे दिन तो हेडेक से परेशान रहे, है ना। क्यों? क्योंकि उनकी पूरी आदत गई थी छूट। तो ये क्या एक बहुत हार्ड वर्किंग प्रोसेस है आपका औपचारिक शिक्षा। इस प्रकार की शिक्षा जीवन पर्यंत नहीं चलती। सीधी सी बात है कि आप जीवन भर स्कूल ही जाते रहेंगे, नहीं, है ना। ये एक अल्पकाल के लिए होती है ना। औपचारिक शिक्षा मुख्यतः भौतिक होती है, जो हमें भौतिक साधन जुटाने की योग्यता प्रदान करती है। औपचारिक शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य बालक को, अब ये उद्देश्य याद रखना है आपको, ये आप कहीं पे भी ये मतलब मेंशन कर सकते हैं जब आप ऐसा आंसर लिख रहे हो कि औपचारिक शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य बालक को इस योग्य बनाना है कि वह एक निश्चित परीक्षा उत्तीर्ण कर प्रमाण पत्र प्राप्त कर ले या किन्हीं निश्चित विषयों को विषय वस्तु का ज्ञान प्राप्त कर ले। औपचारिक शिक्षा उद्देश्य केंद्रित होती है, यानी उसमें एम पहले से ही डिसाइडेड होता है, अर्थात औपचारिक शिक्षा के सुनिश्चित उद्देश्य होते हैं। ठीक, अब देखिए, अब यदि बात की जाए औपचारिक शिक्षा के साधन में विद्यालय का अपना ही महत्व है, क्योंकि इस अभिकरण के अंतर्गत हम शिक्षा की व्यवस्था बालकों को समाज के उद्देश्य की प्राप्ति व सर्वांगीण विकास हेतु सुचारू रूप से करते हैं। ठीक, मतलब कुल मिला के अल्टीमेटली कहने का मतलब ये है कि इसमें सब कुछ प्री डिफाइंड होता है, एक औपचारिकता होती है जिससे बच्चों को इस रूबरू करवाया जाता है चीज़ों से, और आ, मतलब उसको एक क्या कहते हैं सीमित कर दिया जाता है कि आपको फर्स्ट क्लास में इतना पढ़ना है, सेकंड क्लास में इतना पढ़ना है, थर्ड क्लास में इतना पढ़ना है, उसके बाद में आपको वही वही पेपर देने हैं और साथ में आपको पास कर जाना है। बस कोई बच्चा फर्स्ट, कोई सेकंड, कोई थर्ड, और फिर इसी हिसाब से रैंक डिवाइड हो जाती है। अब देखिए, विद्यालय बालकों के व्यक्तित्व के विकास हेतु हर संभव प्रयास करता है। सीधी सी बात है, अब आप देख सकते हैं कितना डिफरेंस होता है। कुछ प्राइवेट कॉलेज, कुछ प्राइवेट स्कूल्स की फ़ीस कितनी ज़्यादा होती है, अगर ज़्यादा होती है तो नो डाउट कि वहाँ पे सुविधाएँ भी ज़्यादा होती हैं। वहीं अपनी सरकार कितना प्रयास कर रही है एक उचित शिक्षा, एक मतलब अल्टीमेट वे में एजुकेशन सिस्टम बनाया जा सके। देखो न्यू न्यू एजुकेशन पॉलिसीज़ आ रही हैं, सो ये ना, अब जैसे न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई, ठीक, आपने सोचा कि अरे ठीक है अब आ गई तो आ गई, लेकिन नहीं, आप उसे सिर्फ ये नहीं सोचे कि जब मेरे इससे क्वेश्चन आएगा तभी मैं इसको पढ़ूँगा या पढ़ूँगी, नहीं, आप ऐसे ही पढ़िए नॉर्मली, जैसे आप इंस्टाग्राम के ऐसे नॉर्मली रील्स देखते हैं, व्हाट्सएप के स्टेटस देखते हैं, फेसबुक की पोस्ट पढ़ते हैं, सो बस वही समझ के आपको नेशनल एजुकेशन पॉलिसी भी न्यू जो आई है उसे पढ़ना चाहिए। तो उससे क्या होगा, आपको एक अलग ही लेवल का नॉलेज मिलेगा। अब देखिए, यहाँ पे विद्यालय समाज की निरंतरता और विकास के लिए भी एक महत्वपूर्ण साधन है। टीपी नन के अनुसार क्या है कि विद्यालय को समस्त संसार का नहीं वरन समस्त मानव समाज का आदर्श लघु रूप होना चाहिए। हम्म विद्यालय बालकों को लोकतंत्र के मूल सिद्धांत यानी कि स्वतंत्रता, समानता, भ्रातृत्व, न्याय, समाजवाद और धर्मनिरपेक्षता के साथ साथ नागरिकता की भी शिक्षा देता है। इस प्रकार उपर्युक्त तथ्यों के आधार पर विद्यालय के महत्व को सरलतापूर्वक समझा जा सकता है। अब आप सोच रहे होंगे अरे मैम स्कूल स्कूल तो नॉर्मली हम स्कूल के बारे में हम तो मान लीजिए आप फर्स्ट टू ट्वेल्थ और नर्सरी लोअर अपर यदि पढ़ा होगा तो पंद्रह साल तो हम स्कूल गए और स्कूल के बारे में हम तो मैम पूरा टाइम लिख दें। यही तो नहीं करना है आपको। आपको इतना नहीं लिखना है कि एग्जामिनर बोर हो जाए। आपको दो ढाई पेजेस में अपने लॉन्ग आंसर को इतने सुनिश्चित शब्दों का प्रयोग करना है कि सामने वाला प्रभावित हो जाए आपको देख, मतलब आपके आंसर को देख करके। उसको लगे कि नहीं आपने पढ़ के ही लिखा है या आपने सुन के लिखा है कहीं से। उसको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आप ऐसे टाइप लिख रहे हैं, ठीक है। इसीलिए मैं बार बार विशेष उस पर मार्क कर देती हूँ कि इनके अनुसार, उनके अनुसार। जब आप उनके अनुसार, इनके अनुसार लिखेंगे तभी आपको अल्टीमेटली मार्क्स बहुत अच्छे मिल सकते हैं। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आपको लिखना है, आपका जैसा मैंने आप वैसा कर सकते हैं। आप आज़ाद देश के आज़ाद नागरिक जो हैं, है ना। उसके बाद में हम जब परसेंटेज पूछेंगे ना तब सबको समझ में आएगा। अभी तो आज बहुत मज़े से पढ़ रहे हो, जिस दिन रिजल्ट आएगा फ़र्स्ट ईयर का उस दिन बहुत अच्छे से हम पूछेंगे क्या क्वेश्चन आए थे अपनी क्लास से और क्या परसेंटेज बना है आपका। अब आइए बात करते हैं, अब आपको औपचारिक शिक्षा कंप्लीट हो चुका है, अब हम लोग बात करेंगे अनौपचारिक शिक्षा क्या होती है। देखिए अनौपचारिक शब्द विशेषण शब्द विशेषण के रूप में प्रयुक्त हुआ है जो शिक्षा की विशेषता बतलाता है। अनौपचारिक शब्द जो आपका दो शब्दों की संधि से बना है, अन्न धन उपचारिक। अन्न का मतलब होता है नहीं, उपचारिक का मतलब क्या है, शब्द उपचार से मिलकर बना है और जिसका अर्थ होता है इलाज, चिकित्सा, है ना, या व्यवस्था। इस प्रकार अनौपचार का अर्थ क्या हुआ कि व्यवस्थाहीन। क्या हुआ, व्यवस्थाहीन। अब ये ऐसी लाइन अगर आप लिख दें मान लीजिए और एग्जामिनर बढ़िया से पढ़ ले, अब जैसे यहाँ पे उन्होंने डार्क ब्लैक कर दिया, आप यहाँ पे ब्लैक स्केच का यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप मान लीजिए ब्लू से लिख रहे हैं तो वहाँ पे ब्लैक से ये नहीं शब्द का उपयोग करिए। तो ये सब चीज़ें हम आपको एक प्रॉपर तो वीडियो बनाएंगे, बट अभी भी बताते चल रहे हैं जिससे आपके माइंड में ये चीज़ हमेशा के लिए सेटल डाउन हो जाए, जब आप लिखें तो आपको पता चले, ठीक। जिसके लिए कोई चिकित्सा या प्रयत्न या चेष्टा ना की जाए। इस प्रकार अनौपचारिक शिक्षा वह है जिसे व्यक्ति बिना किसी व्यवस्थित साधनों अथवा प्रयासों के स्वतः ही प्राप्त कर लेता है। जीवन में मनुष्य अनेक साधनों तथा माध्यमों से अनुभव प्राप्त करता है। इन साधनों तथा माध्यमों को दो भागों में विभक्त कर सकते हैं। अब जैसे औपचारिक शिक्षा के लिए क्या सीन था, उसको पूरा विद्यालय से कनेक्ट कर दिया था और आपको समझा दिया था। यहाँ पे आपको ये नहीं कि मैम मुझे अनौपचारिक शिक्षा गे, गेन करनी है, आप मेरा एडमिशन करा दीजिए चल के, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है यहाँ। यहाँ ये क्या है, ये आप ऐसे समझिए कि जो आप अपने व्हाट्सएप स्टेटस से, इंस्टाग्राम रील्स से, या आप अपने घर के बड़े बुजुर्गों से, या आप अपने फ्रेंड सर्कल से जो कुछ सीखते हैं, या जैसे मैंने आपको बताया था गीता सुनिए, उससे आप जो कुछ सीखते हैं वो सब, इवन आपने एक पोस्टर में पढ़ा, स्टेटस पढ़ लिया, कोई एक टाइटल पढ़ लिया, है ना। जैसे आपने मेरी क्लास करते टाइम लास्ट में देख लिया, never lets yourself free, कभी आप अपने आप को खाली मत रहने दीजिए, कुछ भी अल्टीमेटली करते रहिए, तो वो भी क्या है, ये भी एक शिक्षा है। ये किसके अंतर्गत आएगी, आपके अनौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत आएगी, ठीक। आइए जानते हैं कि इसके कुछ विशेषताएं क्या हैं कि वे साधन व माध्यम जिनकी जानबूझ।
कर इसलिए व्यवस्था की जाती है कि हम उनसे अनुभव या शिक्षा प्राप्त कर सक, करें। उदाहरण के लिए विद्यालय की व्यवस्था जानबूझकर केवल इसलिए की जाती है कि हम उनसे अनुभव या शिक्षा प्राप्त कर सकें। वे साधन या माध्यम जिनका जानबूझकर आयोजन नहीं किया है, किंतु अपने मूल रूप में ही रहकर अनुभव प्राप्त करते हैं। उदाहरण के लिए जंगल में खड़े नीम के पेड़ को देखकर हम अनुभव प्राप्त कर सकते हैं कि नीम के पेड़ का आकार, पत्तियाँ, फूल, फलों का आकार व रंग रूप कैसा होता है। अब देखिए ये किसके अंतर्गत है? अनौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत। यहाँ तो आपको कोई एक टीचर साथ नहीं गया बताने के लिए, है ना। अब सपोज आप, आप मान लीजिए बाहर गए मार्केट, आपने बढ़िया से एक कार देखी, ओ वाओ न्यू न्यू कार, है ना। और आपने क्या किया, बढ़िया थोड़ा सा उसके पास गए, आराम से देखा, अच्छा तो ये टाटा वालों की, आपने अपने फ्रेंड से बात की, पता है यार भाई टाटा वालों की न्यू कार आई है, पता है, देख लो इतनी अल्टीमेट है, पता चले वहाँ किसी और की कार के साथ दो चार सेल्फी लेके भी बढ़िया पोस्ट कर दिए, है ना। सो ये नहीं करना है फिलहाल, ये तो पार्ट ऑफ जोक हो गया ओनली, बट ये क्या है, आपने देख कर ही तो सीखा, है ना। तो ये सब कुछ किसके अंतर्गत आएगा, आपका अनौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत आएगा। अब इसी बात को प्रो जे एस रॉस के अनुसार क्या कहा गया है कि अनौपचारिक शिक्षा बालक के द्वारा सभी प्रभाव ग्रहण करना और उसे अपनी प्रकृति से उत्तेजित कर पूर्णतया विकास करना सिखाती है। सरल शब्दों में अनौपचारिक शिक्षा जीवन से संबंधित वे अनुभव हैं जिन्हें हम बिना किसी व्यवस्थित प्रयास, संस्था तथा साधन के स्वाभाविक स्थिति से प्राप्त करते हैं। इस प्रकार की शिक्षा प्रत्यक्ष रूप से जीवन से संबंधित होती है तथा जीवन पर्यंत चलती रहती है। Okay, got it, hope so you are understanding better. Now move to the next point कि अनौपचारिक शिक्षा की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स यानी विशेषताएं। देखिए, अनौपचारिक शिक्षा स्वाभाविक जीवन से संबंधित है, सीधी सी बात है, बहुत नॉर्मल सरल होती है, एक नेचुरल प्रोसेस है और ये सब कोई मतलब सीखते ही रहता है। तो ये हम क्या कह सकते हैं कि अनौपचारिक शिक्षा आपके जीवन पर्यंत चलने वाली है और ये व्यक्ति की मूल प्रवृत्तियों तथा उसकी रुचि पर निर्भर करती है। जैसे मान लीजिए कि आ, हम गए और आ, मेरा एक दोस्त मेरे साथ गया, ठीक, तो हम दोनों लोग गए मार्केट में, लेकिन हमें हमने क्या चीज़ें ग्रहण की, अर्थात कहने का तात्पर्य ये है कि हम गए, हमने रास्ते में बहुत सी चीज़ें देखी और उसी रास्ते में गए तो सीधी सी बात है दोस्त जो गए है साथ तो उसने भी बहुत सी चीज़ें देखी होंगी, लेकिन हमने क्या ग्रहण किया ये अलग है, उसने क्रिया क्या ग्रहण किया ये अलग है। पता चले कि हमने सिर्फ नेचर से रिलेटेड ही चीज़ों को इमेजिन किया, वाओ कितना अल्टीमेट है, कितना बढ़िया फूल खिला हुआ है ना, क्या ये पेड़ मुरझा क्यों गया, और ये है ना, और उसके बाद में बारिश होने वाली हो, क्या बादल है, हमने ये सब चीज़ें नोटिस की।
और जो मेरा दोस्त है, मान लीजिए उसने क्या नोटिस किया कि बताओ कार चल रही है है ना, और उसके बाद में ट्रेन है, कितना पॉल्यूशन है, वो अपना सी एफ सी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, इन सब के बारे में सोचने लगा। तो ये सब किस पे डिपेंड करता है? या मान लीजिए वो कुछ ऐसा सोचने लगा, पता चले रास्ते में चौकी पड़ गई, थाना पड़ गया मार्केट जाते समय, तो उसने सोचा कि वाह पुलिस की लाइन कितनी अल्टीमेट होती है ना, जो देखो वही मैम मैम करके सर सर करके बात कर रहा है, सल्यूट कर रहा है, तो वो ये सब देखने लगा। तो ये सब चीज़ें डिपेंड करती हैं मूल प्रवृत्तियों पर, इंसान कैसा सोच रहा है, ठीक। तो ये सब किसके अंतर्गत आ गया आपका? अनौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत आ गया। अब शिक्षा के अनौपचारिक अभिकरण यानी एजेंसी ऑफ इनफॉर्मल एजुकेशन। अब ये क्या है कि अनौपचारिक शिक्षा को हम कहाँ कहाँ से ग्रहण कर सकते हैं। अब जैसे कि आपको पता है औपचारिक शिक्षा में मेन क्या था? विद्यालय था, हम्म, शिक्षक थे, ठीक, बच्चा यानी कि आप हम लोग थे, और उसके बाद में क्या था, हमारे बीच लेसन्स थे, और उसके बाद में क्या चीज़ें थी, सब कुछ पूर्व नियोजित था। अब जो आपका अनौपचारिक शिक्षा है इसके अंतर्गत आपका क्या है, ना कोई पूर्व डिसाइडेड सिलेबस है, ना कोई इसकी सीखने की उम्र है, जैसे वो था एक अल्पकाल के लिए, ठीक, लेकिन ये क्या है, जीवन पर्यंत है। तो अभी हम इसको आपको डिफरेंस भी पढ़ाएंगे। अब आप ये कहाँ से अनौपचारिक शिक्षा आप कहाँ से इसको ग्रहण कर सकते हैं? सबसे पहली बात तो परिवार से, सीधी सी बात है। अब अपने दादा बाबी, सॉरी दादा दादी, ताऊ ताई, है ना, बड़ी मम्मी बड़े पापा, छोटी मम्मी, चाचा चाची, आंटी, फूफा बुआ, सबसे कुछ ना कुछ सीखते हैं। अब ये मत कहना कि फूफा से मुंह मुंह फुलाना सीखे हम केवल, अरे वो तो सिर्फ उनका काम होता है, वो तो बात की बात हो गई है। शादी वगैरह में अगर फूफा और जीजू और ये सब लोग मुंह ना फुलाएं तो फिर बेकार है। तो फिलहाल परिवार से बच्चा कैसे सीख सीखता है ये बात करते हैं। Just part of joke only, कि मैं नहीं चाहती कि आप बीच बीच में पता चले हम पढ़ा रहे हैं, वहाँ आप सो रहे हैं, हम देख भी नहीं सकते हैं आपको। कि परिवार को बालक का प्राथमिक विद्यालय कहा जाता है, है ना। परिवार में प्राप्त शिक्षा बालक को उसकी संपूर्ण शिक्षा का आधार प्रदान करती है। परिवार के महत्व को विभिन्न शिक्षा शास्त्रियों ने भी स्वीकार किया है, इसलिए विद्यालय में परिवार जैसा वातावरण बनाने की बात पर बल दिया गया है। मॉन्टेसरू मॉन्टेसरी और फ्रोबेल के किंडरगार्टन की अवधारणा इसका सर्वोत्तम उदाहरण है। अब देखो फ्रोबेल के अनुसार क्या है कि कक्षाएं आदर्श अध्यापिकाएं हैं और घर द्वारा दी गई औपचारिकेतर शिक्षा सर्वाधिक प्रभावशाली और स्वाभाविक होती है। जैसे मम्मा हम लोगों को आ, अब हम हम लोगों को याद तो है नहीं, बट हम लोग छोटे होंगे, पता चले मम्मी खाना बना रही और साथ में हम लोगों को सिखा रही, बेटा बोलो वन, बोलो ए फॉर एप्पल, पता चले हम लोग बोल ही नहीं रहे ए फॉर एप्पल, आराम से हम लोग अपने एटीट्यूड में उधर उधर भागे जा रहे हैं। सो ये सब चीज़ें क्या है, फैमिली से ही तो बच्चा सीखता है। तो इसलिए सब प्राथमिक विद्यालय की बालक का क्या है, परिवार है। हम्म।
आप बालिकाएँ गुस्सा ना हो, जहाँ जहाँ बालक है वहाँ वहाँ बालिकाएँ भी मान लें, ठीक है। आप लोग समझदार हैं इसलिए बालिकाएँ यहाँ नहीं लिखवाया गया है, ठीक। बालक जल्दी गुस्सा हो जाते हैं इसलिए बालक लिखवाया गया। सो आप ये फील प्राउड कि यू आर गर्ल, ओके. समुदाय यदि कम्युनिटी से बच्चा कैसे सीखता है। अब परिवार के बाद बालक की शिक्षा की द्वितीय सीढ़ी जो होती है वो क्या होती है, समुदाय, है ना। सम, बालक समुदाय यानी कि कम्युनिटी के संपर्क में आकर अनेक बातों को सीखता है। शिक्षा के साधन के रूप में समुदाय विद्यालयों की स्थापना करता है, वह शिक्षा के उद्देश्यों का निर्धारण भी करता है, ठीक। उसके बाद में स्टेट, अब देखिए इस संबंध में अरस्तु ने अपनी पुस्तक रिपब्लिक में कहा है, क्या कहा है कि उचित शिक्षा राज्य पर निर्भर है और एक उपयुक्त राज्य की स्थापना उचित प्रकार की शिक्षा द्वारा हो सकती है। परिवार समुदाय की तरह बालक राज्य से भी अनौपचारिक रूप से कुछ न कुछ सीखता रहता है। धर्म की यदि बात की जाए तो धार्मिक संस्थाएँ एवं विभिन्न धर्म भी हमारी शिक्षा को प्रभावित करते हैं। जैसे जैसे आप बौद्ध धर्म, जैन धर्म, है ना, मतलब हर धर्म के अपने अलग मूल होते, तत्व होते हैं, है ना। उनके अनुसार इन सब चीज़ों के फॉलो करो उनके अनुसार, तो ये अपने अलग अलग रिलीजन की अलग अलग चीज़ें होती हैं, है ना। उसके अंदर इस बात पे गिस्बर्ट के अनुसार क्या कहा गया कि धर्म ईश्वर व देवताओं के प्रति जिनके ऊपर मनुष्य को अपने को निर्भर अनुभव करता है, गतिशील विश्वास और समर्पण, आत्मसमर्पण है। अब देखिए इसी तरह पुस्तकालय एवं वाचनालय, संग्रहालय यानी म्यूजियम से आप क्या कर सकते हैं, तो म्यूजियम में भी अब इतना आप पढ़ सकते हैं उसको आराम से, बाद में पढ़िएगा। और मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ कि संग्रहालय जैसे कि पुरानी चीज़ें आप गए म्यूजियम में, आपने देखा तो वहाँ से भी आपने कुछ ना कुछ सीखा। और ये एक हम लोगों के लिए बहुत अच्छी बात है कि संग्रहालय जा कर के हम लोग उन सब चीज़ों की अनुभूति कर पाते हैं कि पहले के राजा रजवाड़े कैसे ज़िंदगी व्यतीत करते थे। जैसे आप मोहनजोदड़ो का एग्जाम्पल ले लीजिए, अपनी आप हड़प्पा सभ्यता का एग्जाम्पल ले लीजिए कि वो समझ लीजिए उस टाइम पे ऐसी उनकी प्रणाली थी रहने की कि जो शायद आज आपकी इक्कीसवीं शताब्दी में भी नहीं है। नाटक यानी जो प्ले होते हैं उससे भी बहुत कुछ सीख सकते हैं। स्काउट स्काउटिंग और गर्ल गाइडिंग यानी कि शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य छात्र छात्राओं को सामाजिक एवं नैतिक विकास करना है। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए स्काउटिंग और गर्ल इंडियन उपयुक्त अभिकरण है। बालकों को प्रकृति के संपर्क में लाकर उनकी शारीरिक एवं सामाजिक विकास कहता है। अब जैसे आप यहाँ पे योगा भी ऐड कर सकते हैं। अब हम लोग फाइनली बात करने जा रहे हैं औपचारिक एवं अनौपचारिक शिक्षा में आपका अंतर क्या होता है। देखिए अब इसमें अंतर की यदि बात की जाए तो सबसे पहले क्षेत्र का बात करेंगे, मतलब क्षेत्र के आधार पर। अब क्या होगा, जब आप पेपर पे जाएंगे पेपर टाइम में तो कुछ बच्चे क्या लिख देंगे, औपचारिक एवं अनौपचारिक शिक्षा में अंतर पूछा है, ठीक। तो बस क्या किए, बीच में ऐसे एक लाइन खींचेंगे, इधर डालेंगे औपचारिक शिक्षा और वो भी कौन, काले पेन से ही ऐसे नॉर्मली डाल दें, इधर डाल देंगे अनौपचारिक शिक्षा और बस लिखना शुरू कर देंगे वन टू थ्री फोर, एकदम छोटे बच्चों की तरह ना। आपको ऐसे लिखना है, क्या किस आधार पर आप बात करने जा रहे हैं। अब आप नर्सरी, अब आप अपने इलेवन ट्वेल्थ और टेंथ में नहीं है, ठीक है। आपको एक वयस्क के रूप में बात करनी होगी, मतलब आपको बहुत अब अल्टीमेटली लिखना होगा अपनी चीज़ों को। अब जब तक ये सोचिए आप अपने बातों को एग्जामिनर को नहीं समझा पाएंगे। एग्जामिनर को आप एकदम बच्चा मानिए, ठीक। कभी भी कुछ भी लिखना हो आप एग्जामिनर को एकदम बच्चा मानिए कि उसे कुछ नहीं आता है, हमको उसको बहुत अच्छे से समझाना है अपनी बात को कम शब्दों में और अच्छे से एकदम प्रॉपर, ठीक, तभी आप बहुत अच्छा लिख पाएंगे। यदि क्षेत्र के आधार पर बात की जाए तो औपचारिक शिक्षा का संकीर्ण होता है और अनौपचारिक शिक्षा का व्यापक होता है, सीधी सी बात है। योजना के, के अनुसार बात की जाए तो ये सुनियोजित प्रणाली होती है और इसकी कोई योजना बनाई नहीं गई नहीं होती है। क्यों? इसका अभी हमने आपको संधि विच्छेद करके दिखाया था ना, अन्न धन उपचार, मतलब औपचारिक, तो ये उपचार से मिलकर के शब्द औपचारिक बना था, तो जिसकी पहले से कोई योजना नहीं बनाई गई। अभिकरण के उद्देश्य से यदि बात की जाए तो इस प्रकार की शिक्षा के अभिकरण बहुत सीमित हैं, जैसे विद्यालय, पुस्तकालय हो गया, इसमें परिवार, मित्र, पड़ोसी, राज्य, अब इसमें व्हाट्सएप, इंस्टा और फेसबुक और जो भी जितने भी आपके M X player, TikTok, PUBG, वो सब शामिल कर दो। क्यों? अब देखो फ्री फायर जो लोग खेलते हैं उनको पता होगा गन मन के बारे में, कस्टम वस्टम के बारे में, चीज़ों के बारे में, तो वहाँ से भी तो आप सीख ही रहे हैं ना। उद्देश्य से यदि बात की जाए तो देखिए तो यहाँ पे जो आपकी औपचारिक शिक्षा है उस उसमें क्या होता है, बौद्धिक विकास पर बल दिया जाता है, लेकिन जो अनौपचारिक शिक्षा है उसमें सर्वांगीण विकास होता है, यानी कि बालक के हर एक चीज़ आंतरिक, बाह्य, मानसिक, हर एक चीज़ का विकास होता है। शिक्षण विधियों में यदि बात की जाए तो इसमें शिक्षण विधियाँ कक्षा स्तर पर होती हैं, लेकिन अनौपचारिक शिक्षा में कुछ निश्चित नहीं होता, बालक कहीं से भी सीख सकता है। पाठ्य चर्चा इसमें पूर्व में निर्धारित होती है, अनौपचारिक शिक्षा में कोई पूर्व निर्धारित नहीं होती। अवधि की बात की जाए तो यहाँ पे निश्चित अवधि में एक टॉपिक कंप्लीट किया जाता है, वहाँ कोई अवधि नहीं होती है, साथ में कोई उम्र भी नहीं होती है सीखने की। जब मन चाहे, ये हमेशा इन्फिनाइट टाइम, जब तक आपकी सांसें चल रही हैं, ये मान के चलिए तब तक आप शिक्षक ग्रहण कर रहे हैं। शिक्षक की बात की जाए तो इस शिक्षा को प्रदान करने का कार्य विभिन्न विषयों के प्रशिक्षण द्वारा प्राप्त, यानी कि अगर आप डॉक्टर लाइन में जा रहे हैं तो वहाँ आपको विशेष टीचर पढ़ाएगा, अलग अलग डिपार्टमेंट के अलग अलग टीचर्स के द्वारा दी जाती है। यहाँ आपका मतलब सभी व्यक्ति शिक्षक होते हैं अनौपचारिक शिक्षा में, क्योंकि वे किसी न किसी रूप में अपना प्रभाव छोड़ते रहते हैं। स्थान की यदि बात की जाए तो ये केवल विद्यालय में ही दी जाती है और इसका कोई स्थान नहीं है। प्रमाण पत्र इस शिक्षा में परीक्षा में सफलता के बाद प्रमाण पत्र दिया जाता है और इसमें कोई प्रमाण पत्र नहीं दिया जाता है। सो फाइनली देखिए, ये थी हमारी आज की अल्टीमेटली क्लास। अगर आपको क्लास अच्छी लगी है तो आप शेयर कर दीजिएगा और क्लास को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मैं पूरी क्लास के बीच में नहीं बोलती हूँ आपसे कि लाइक करो, शेयर करो, लाइक करो, शेयर करो, नहीं बोलती हूँ ना। सो ये आपकी ड्यूटी है। अब आप इतने छोटे नहीं हैं कि आपको मैं हर एक वीडियो में बीच बीच में बोलती रहूँ कि क्लास को शेयर तथा लाइक करते रहें, चैनल को सब्सक्राइब करते रहें, ये तो आपकी ड्यूटी है ना। मैं यहाँ पे पढ़ा करके अपनी ड्यूटी कंप्लीट कर रही हूँ, आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है, अपने दोस्तों तक पहुँचाना है और क्लास के जाने के बाद में नॉर्मल जो कमेंट सेक्शन होता है उसमें आपको कमेंट करना है, ये आपकी ड्यूटी है। क्यों? क्योंकि अब आपके बाद आने वाला जो बैच होगा 2021 में, जो आप लोग हैं 2022 में जो आने वाला बैच होगा, कम से कम वो कमेंट से ये तो देख पाए कि हाँ क्लास सच में अल्टीमेट थी, तो वो भी पढ़ लें इस चीज़ को, है ना। तो ये सब, इन सब बातों का ख्याल आपको रखना है। जैसे पहले क्या होता था कि हम अपने नोट्स किसी और को फॉरवर्ड करते थे, तो अब आपको क्या होगा, आने वाले बैच को ये जो क्लास की प्लेलिस्ट बन जाएगी ये फॉरवर्ड करनी होगी कि भैया ये वाली क्लासेस की प्लेलिस्ट देख लो, तुम्हारा पहला पेपर तो एकदम ऐसे ही निकल जाएगा, ठीक। सो अगर आपको क्लासेस की नोटिफिकेशन तुरंत चाहिए, कोई भी वीडियो आ रहा है उसका लिंक सबसे पहले चाहिए, तो आप हमारे TELEGRAM CHANNEL PG Point से जुड़ सकते हैं। इसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रहे हैं, साथ में कमेंट सेक्शन में भी पिन कर देंगे, आप वहाँ से जुड़ सकते हैं, ठीक। सो ये थी हमारी क्लास आज की। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। सबका ध्यान रखिए, अपना भी ध्यान रखिए। Tata, bye bye, till then take care.